दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को सिखाने वाला हूं कि किस प्रकार से आप PhonePe का upi pin कैसे बना सकते हैं। दोस्तों अगर आपने एक नया PhonePe अकाउंट बनाया है और आप अपने PhonePe के अंदर अपने बैंक अकाउंट को लिंक करना चाहते हैं और अपने PhonePe से किसी को भी पेमेंट करना चाहते हैं, तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि PhonePe से किसी को भी पेमेंट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने PhonePe के अंदर अपने बैंक अकाउंट का upi pin set करना होता है, तभी आप किसी को पैसे भेज पाओगे या फिर आप मोबाइल रिचार्ज वगैरह जो भी फैसिलिटीज़ आपको PhonePe के अंदर दिया रहता है सभी जो ऑप्शन है उसका आप तभी यूज़ कर पाओगे जब आप PhonePe के अंदर अपना upi pin set करोगे। तो कैसे आप अपने PhonePe के अंदर बैंक अकाउंट को लिंक करोगे, कैसे आप upi pin set करोगे, आज की इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। तो अगर आप भी दोस्तों PhonePe का upi pin बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर बिना स्किप किए लास्ट तक। तो दोस्तों उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो इस लाइक वाले बटन पर क्लिक करके हमारी इस वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस बेल बटन को दबा के ऑल पे सेट कर देना ताकि आपको इस प्रकार की वीडियोज़ की नोटिफिकेशन रेगुलर मिलती रहे। अब दोस्तों आपको PhonePe एप्लीकेशन के अंदर अपना upi pin set करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के अंदर PhonePe एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा, इंस्टॉल करना होगा, जो कि लेटेस्ट वर्जन होगा। ठीक है, लेटेस्ट वर्जन के PhonePe एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो यहाँ पर क्लिक करके दोस्तों आप PhonePe का जो लेटेस्ट वर्जन है उसे आप अपने मोबाइल के अंदर डाउनलोड कर पाओगे। ठीक है, डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों PhonePe एप्लीकेशन को कुछ इस प्रकार से ओपन कर लेना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको वो वाला मोबाइल नंबर डाल देना है जिस मोबाइल नंबर से आप PhonePe बनाना चाहते हो, और यहाँ पर वही वाला मोबाइल नंबर एंटर करना जो कि आपके बैंक अकाउंट के साथ रजिस्टर है। मोबाइल नंबर डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको प्रोसीड का बटन दिखाई देगा, तो आपको प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी भेजा जाएगा, तो आपको वो ओ टी पी यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद आपका PhonePe अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों PhonePe एप्लीकेशन की सभी परमिशन को आपको इस प्रकार से अलाउ कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल के अंदर आपका PhonePe अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं हमारा PhonePe अकाउंट क्रिएट हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको upi pin set करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर अपने बैंक अकाउंट को लिंक करना होगा। बैंक अकाउंट को लिंक करने के लिए दोस्तों यहाँ पर ऊपर कोने में आपको यहाँ पर आपकी प्रोफाइल पिक्चर दिखाई देगी, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने बैंक अकाउंट्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको यहाँ पर बैंक अकाउंट्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आप यहाँ पर अपने बैंक अकाउंट को आपको लिंक करना होगा, तभी आप upi pin बना पाओगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने पहले से ही एक बैंक अकाउंट को लिंक करके रखा है जिसका कि upi pin मैंने पहले से ही सेट करके रखा है।
तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको समझाने के लिए, मैं आपको सिखाने के लिए यहाँ पर दोस्तों मैं अपना एक नया बैंक अकाउंट ऐड कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर न्यू बैंक अकाउंट लिंक करने के लिए आपको नीचे यहाँ पर ऐड न्यू बैंक अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको पॉपुलर बैंक की सभी जो नाम है वो सभी पॉपुलर बैंक के नाम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। अगर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको सभी बैंकों के नाम देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो अगर आपका बैंक अकाउंट, आपका बैंक का नाम यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलता है तो ऊपर आपको सर्च का बटन मिलेगा, तो यहाँ पर आप अपने बैंक का नाम लिख के सर्च कर सकते हैं। जैसे कि मुझे एक्सिस बैंक का यहाँ पर बैंक अकाउंट लिंक करना है तो यहाँ पर मैं एक्सिस लिख के सर्च कर लेता हूँ और उसके बाद इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर से आपके एक्सिस में जो भी बैंक अकाउंट लिंक होगा वो यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पर हमारा बैंक अकाउंट फाइंड किया जा रहा है और हमारा बैंक अकाउंट यहाँ पर लिंक हो चुका है। यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं हमारा I F S C code, branch name सब कुछ यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। उसके बाद दोस्तों सेट यूपीआई पिन के ऊपर आपको यहाँ पर नीचे ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको यूपीआई पिन सेट करने के लिए सेट यूपीआई पिन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको बैंक की तरफ से जो भी डेबिट कार्ड या फिर एटीएम कार्ड दिया गया है उसका लास्ट का सिक्स डिजिट यानी कि लास्ट के छः अंक आपको यहाँ पर इस बॉक्स में डालना है। उसके बाद दोस्तों आपके एटीएम कार्ड में यहाँ पर एक्सपायरी मंथ और ईयर देखने को मिल जाएगी, तो आपको यहाँ पर एक्सपायरी मंथ और ईयर डाल देनी है और नीचे आपको प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अपने एटीएम कार्ड की डिटेल डाल दी है। उसके बाद नीचे प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अलाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगा। अब दोस्तों आपके बैंक की तरफ से आपके मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी भेजा जाएगा, जो ओ टी पी यहाँ पर ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाएगा। ओ टी पी वेरीफाई होने के बाद दोस्तों नीचे आपको यहाँ पर राइट वाले आइकन पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सिक्स डिजिट का एक नया यूपीआई पिन क्रिएट करना है। यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर मैं अपना एक यूपीआई पिन सेट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको यहाँ पर राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों फिर से आपको यहाँ पर कंफर्म यूपीआई पिन करना है। तो आपने जो यूपीआई पिन अभी डाला है वही वाला यूपीआई पिन डाल के आपको नीचे यहाँ पर राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और थोड़ा सा इंतजार करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा यूपीआई पिन सक्सेसफुली सेट हो चुका है। यहाँ पर दोस्तों आप आपने कंप्लीट देखा कि कैसे मैंने आपको यूपीआई पिन सेट करने का पूरा प्रोसेस PhonePe के अंदर बता दिया। इस प्रकार से दोस्तों आप यूपीआई पिन बहुत ही इजीली सेट कर पाओगे। इसके बाद मैं आपको दिखा देता हूं कि ये यूपीआई पिन काम भी कर रहा है। इससे मैं अपना जो बैंक का बैलेंस है वो मैं आपको चेक करके दिखा देता हूं। तो यहाँ पर चेक बैलेंस के ऊपर क्लिक करता हूं और जो यूपीआई पिन मैंने सेट किया है वो यूपीआई पिन मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। नीचे राइट वाले आइकन पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मेरे बैंक का जो बैलेंस है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, यानी कि हमारा जो बैंक अकाउंट का यूपीआई पिन है वो सक्सेसफुली सेट हो चुका है। तो कुछ इस प्रकार से आप PhonePe के अंदर अपना यूपीआई पिन बहुत ही ईजिली सेट कर पाओगे। मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना, शेयर कर देना और हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर लेना। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Good bye and take care.